जी दोनों आगे चल रहे हैं।
Akhilesh Yadav अपनी Karhal की सीट पर लीड कर रहे हैं, जसवंत नगर से शिवपाल यादव आगे चल रहे हैं और सुरेश राणा जो मंत्री हैं वो थाना भवन से पीछे चल रहे हैं। Karhal की सीट पर Akhilesh Yadav का ट्रेंड आ चुका है, Akhilesh Yadav लीड कर रहे हैं अपनी सीट पर, शुरुआती रुझानों में आगे चल रहे हैं। गोरखपुर का ट्रेंड भी आ चुका है अब हमारे पास रजत जी, योगी आदित्यनाथ कोई आश्चर्य नहीं, लीड कर रहे हैं शुरुआत से ही।
इसकी बैकग्राउंड सौरभ समझ लेनी चाहिए। 89 से बीजेपी ने पहली बार गोरखपुर सदर सीट जीती थी 89 में, और उसके बाद उसे आज तक हार का सामना नहीं करना पड़ा। पक्की सीट है। इस सीट पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के जो गोरक्षनाथ पीठ है उसका बहुत असर है, और उनके सामने समाजवादी पार्टी ने आ, मिसेस शुक्ला को उम्मीदवार बनाया है। और ये जो सुमति शुक्ला हैं ये बीजेपी के बहुत बड़े नेता रहे थे उपेंद्र शुक्ला, उनकी पत्नी है। और ये सीट ऐसी है कि जिस पर Akhilesh Yadav भी वोट मांगने पहुंचे थे, उनकी कोशिश थी किसी तरह से। आ, और Akhilesh Yadav की जो अपनी सीट है आ, उसका जिक्र कर लेते हैं। Akhilesh Yadav आगे चल रहे हैं शुरुआती ट्रेंड में। ये 38% Karhal में यादव वोटर्स हैं, और तो जैसे गोरखपुर बड़ी सेफ सीट है योगी आदित्यनाथ के लिए, Karhal एब्सोल्युटली सेफ सीट है Akhilesh Yadav के लिए। इस सीट पर बीजेपी ने चुनौती देने की कोशिश की है, एसपी सिंह बघेल को उतारा है, केंद्र सरकार में मंत्री हैं। और बघेल, एक खास बात मैं आपको बता दूं कि Karhal में 65% वोटिंग हुई, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि 48 साल बाद दूसरी बार इस सीट पर इतना ज्यादा मतदान हुआ। Karhal का जो जैन इंटर कॉलेज है वहां से मुलायम सिंह यादव ने पढ़ाई की थी, मुलायम सिंह यादव यहां पर टीचर भी रहे थे, और यहीं से मुलायम सिंह यादव ने अपना पॉलिटिकल बेस बनाना शुरू किया था। तो ये बिल्कुल जो परिवार की सीट है, विरासत की सीट है, और यहां अखिलेश को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए।
मऊ की सीट से मुख्तार मुख्तार अंसारी के बेटे जो हैं वो आगे चल रहे हैं, अब्बास अंसारी वो लीड कर रहे हैं। इटवा से समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर माता प्रसाद पांडे वो लीड कर रहे हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मेहमान है अलका सक्सेना जी, बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, हमारे साथ जुड़ रही हैं। अलका जी, स्वागत है आपका। अभी तक के रुझानों में जितनी भी बड़ी सीटों के ट्रेंड्स आपने देखे, कहीं किसी पर कोई आश्चर्य?
आश्चर्य तो नहीं सौरभ, लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य का पीछे चलने के बारे में काफ़ी तरह तरह के बयान आ रहे थे कि वो अपने साथ जो मौर्य वोट हैं वो लेकर जाएंगे, लेकिन हमेशा देखा गया है कि हमेशा ऐसा नहीं होता कि कोई बड़ा लीडर जाए और अपनी जाति के सारे वोट अपने साथ लेके जाए। हमने कल्याण सिंह के साथ में देखा, उमा भारती के साथ में देखा कि ऐसा नहीं हुआ। जबकि दूसरी तरफ कुछ नेता वाकई अपने वोट शिफ्ट करते हैं। अब अगर वो अपनी सीट नहीं निकाल पा रहे हैं, फिलहाल जो शुरुआती, बहुत शुरुआती हालांकि ट्रेंड है, हो सकता है ये बाद में बदल जाए, लेकिन शुरुआती ट्रेंड में अभी वो पीछे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसमें एक सवाल जनता बार बार ये भी पूछती है कि कितना भी बड़ा नेता हो, लेकिन अगर वो बार बार अपनी पार्टी बदलता है, बार बार अपना विश्वास बदलता है किसी आइडियोलॉजी के साथ, पांच बार वो बदल चुके हैं, तो कब तक वो उस पर विश्वास करेगा? तो इसलिए इस पर सवाल तो थोड़ा उठता है। हालांकि बड़े नेता जितने भी हैं, चाहे वो Akhilesh Yadav हों, चाहे वो योगी आदित्यनाथ हो, वो जीत ही रहे हैं। बल्कि मैं कहूँगी वो ऐसी सीट पर हैं जहां से कोई शक शुबा होना नहीं चाहिए कि वो जीतेंगे या नहीं। सिर्फ ये देखना होगा कि कितना अंतर है।
नहीं, और अलका, इन लोगों ने पार्टियां बदली भी नहीं है।
<laughs> उनका उनका तो जन्म ही एक विशेष पार्टी में हुआ है दोनों का।
गाजियाबाद से योगी सरकार के मंत्री अतुल गर्ग आगे चल रहे हैं। अब ये समझने की जरूरत है।